खाल जी भाईयों कैसे हो आप स़डू आज हम बनाएंगे ग्रेप्स वायन जो हरे ग्रेप्स आते हैं मार्केट में उसकी वाइं उसको बनाने के लिए हमने यहां पे 1.5 किलो ग्रेप्स लिए हैं यह that यह कॉन्टit creative पांच किलो अगर वाइन ये तो उसके लिए आप देख सकते हो मैंने सारे अंगूर जो एं डेड़किलो तोड़के साफ करके दोके उसको जार में पाल लिया है जिसमें अंगूर निकाल देना है वह नह confusion छब ढलने इनको इसका जो जूस है वो निकाल लेंगे हमने अंगूर को पूरा पीस लिया है आप देख सकते हो पूरा पीस के इसको उसके बाद क्या करना है हमने चीनी लेनी है अराउंड एक केजी के पाद एक केजी हमने चीनी ले लेनी है ठीक है उसको मिक्स करना है इसके अंदर ठीक है मिक पीजोरी हो परकिश को पूरा अच्छे से गोल ना फिर इसके से आख रहें अगैं पता मीद को अगरणिा में दिखे कर सिंधिनों मिठम्तर न उसको चीली को में बंगोरें को अगरणिल से एक शुट गोल ने सब कि मैं रहें कि ऑदे आख अच्छे से गोलने के बाद फिर हम इसको आगे आग प्रसीजर बताते हैं क्या करना है पहले हम इसको गोलते हैं पानी डाल दिया पूरा ठीक है उपर तक बर लिया ज्यादा उपर तक नहीं बरना क्योंकि जब यह इसमें गैसे बनेगी तो यह जो अंगूर है यह उपर तक जाएंगा फिर यह ब्लोग हो सकता है यहां से इसलिए उपर तक नहीं भरना इसको थोड़ी सी यतनी सी जगह छोड़नी है और इसमें हमने गरम पानी डाल लिया है पूरा जितना भी हमने फिल करना ना कर लिया अब इसमें हम इस्ट डालेंगे इस्ट काव कॉन सा इस्ट डालना है कितना डालना है आधा चमच डालना है इसमें ले लिया है इसको मिसमें डालने के बाद इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से मुक्त है तरह अब साथ जया आए इस्ट मिक्स कर दिया ठीका अच्छे से कि एक जगे ना उसको कर रहें के ढ़ी छोड़ देना अच्छ देना उसके बाद हम इसके डख頭 लगा देंगे इसके उपर जो हमारा डज कन बनाया वही है प्रिक है इसको अच्छे से टाइट कर करके एर्टाइट करके इसको छोड़ देंगे 15 से 20 दिन के लिए बाकी आगे इसका जो रिजल्ट आएगा ठीक है वह आपके साथ शेयर करेंगे एक वह अलग वीडियो में शेयर करेंगे और जिसने एयर लोग वाली वीडियो नहीं देखी जिसको एयर लोग बनाना है जहां एयर पर बनाना है ठीक है हमारे चैनल पर एयर लोग वाली वीडियो भी रखी हुई है वह देख सकते हो मिलते हैं कोई अगली नई वीडियो में ठीक है अब इसको बनाओ और जिसको कोई डाउट है वह नीचे कमेंट करके पूछ सकता है चलो ओके बाई